स्री राजु विष्टा जी धन्यबाद मेडम आपने मुझे इस बजेट सेशन में बोलने का अनुमति दिया एक तो हम जैसे युवासांसत बड़ी उम्मीद लेकर के आते हैं कि सदन में विपक्ष के नेताओं को सुनेंगे और कुछ सीखेंगे आज बड़ी निरासा हुई और मैं विद्यमंत्री जी से ये भी निवेदन करता हूँ कि अपने जवाब में जरा एक बार अच्छे से बजेट दुबारा हमारे सब साथियों को बता दे क्यूंकि अधिर जी जो है किसी राशन की दुकान से सारी राशन की लिश्ट लिया है और उसके अलाबा उनके के कारण देश दुनिया आज जिस इस्तिती में है उसके बावजुद भी ये हिंदुस्तान ने दिखाया है कि अगर इरादे नेक हो गरीबों के सेवा करने की इच्छा हो और इच्छा सकती हो तो कोई भी बड़ा सा बड़ा संकट को भी आउसर में बदल करके देश के इस देश और बॉडर के इलाके के लिए बहुत ऐसी योजना ही थी जो आने वाले समय में उनकी दिशा और दिशा को बदल के रख देगी एक बोडर से लगे वे जितने भी गाव है उनके लिए जो योजना लेकर के आई है भारस सरकार वाइबरीन्ट विलेज के नाम से इस टांसपोर्ट के कारण जहां पहुंचा नहीं जा सकता उनके लिए जो रोपे की विवस्ता और पोस्ट ओफिस की सेवा को बैंक की सेवा के रूप में जोडने की योजना हो या हर घर जल जैसी योजना हो ये सब हमारी छेतरे के लिए बहुत लाबकारी है एक दो विशे में जरूर रखना चाहूंगा कि हमारे छेतर में रोट की बहुत सारी जो है योजना है अभी चल रही है मैं वित्यमंत्री जी से निवेदन करता हूं कि जादा से जादा फंड हमारे जैसे पिछड़े हुए छेतर को मिले अन्त में एक ही बात मैं रखना चाहूंगा सर आज जि के नेत्रितों में जिस तेजगती के साथ देश आगे भढ़ रहा है इतनी सारी योजना हैं लेकिन मुझे ये दुख के साथ कहना पड़ता है कि दारजिलिंग में ऐसी कोई भी योजना है नहीं पहुंचती उसका मुख्य कारण ये है कि 2005 से अभी तक कोई पंचायत के चु लाग करोड के पार हो गया है और कोई भी योजना नहीं पहुंचती और जब आजाती के समय दारजिलिंग नंबर वन पे था एसिया में सबसे पहली बिजली दारजिलिंग में आई थी लेकिन जान बूच के गलत और गलत नियत और इरादों के कारण दारजिलिंग आज CPM T के कारण पिछड़ा है और 86 के बाद लगातार आंदोलन होते रहे हैं अलक राज्य की मांग उड़ती रहती है और हमारी सरकार ने भी पार्टी ने भी ये कहा है कि हम स्थाई राजनितिक समय दान करेंगे उसके लिए टॉक्स भी चल रहा है मेरी दोई विंतिये सर के स्था राजनितिक समाधानों और इसके साथ ही गोर्खाओं में 11 जाती ऐसे हैं जो ST के लिस्ट से छुटे हुए हैं 1931 और 1941 के जो लिस्टे उसके वहां तक भी ये ST थे लेकिन उसके बाद से उस लिस्ट से बाहर हो गये ये बहुत लंबी और पुरानी उनकी मांग है मैं सर आपक सरकार से ये निवेदन करता हूँ कि जारजिलिंग की जो गरिमा है उसको देखते हुए ये सारे मुद्दे हमारे छेत्रे के लिए जल से जलो आपने समय दे इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद